दोस्तों, मैं आज आपको रेलवे के एक ऐसे स्टाफ जो फ्रंट लाइन वर्कर होते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, अपना काम करते हैं, उनकी सूझबूझ की वजह से रेलवे को एक बहुत बड़ी दुर्घटना होने से बचा दिया। आपने पिछले कई एक महीनों में देखा होगा कि ट्रेन आपस में टकरा जा रही है, डिरेल हो जा रही है। 14 अगस्त की शाम को मैंने भी वीडियो बनाया था, एक गुड्स ट्रेन कोयले से लदी हुई डिरेल हो जाती है और उसके आठ वैगन ट्रैक पे आ जाते हैं। मैंने उस वीडियो में जिक्र किया था कि सोचिए बगल से अगर कोई पैसेंजर ट्रेन आ रही होती तो क्या होता, टकरा जाती। सेम वैसा ही हुआ। पाँच बज के बारह मिनट में एक passenger train, special train zero nine zero six three Vapi Danapur निकलती है। जैसे ही ब्लॉक सेक्शन में पहुंचती है उसकी गति 100 के एम पी एच पर आवर हो जाती है, जो मैक्सिमम था। आसमान में बादल छाए हुए थे, जिससे आगे का विजिबिलिटी भी लोको पायलट के लिए कम था। अचानक ट्रेन के चालक दल, जो लोको पायलट assistant लोको पायलट हैं, उनको पास के अप ट्रैक पे जिस पे दुर्घटना हुई थी, ओएचई जो वायर होता है ओएचई का, उसमें कुछ असामान्य कंपन दिखा। मतलब होता है ना, जब एक्सीडेंट हुआ है तो वायर हिलेगा, उस तरह का कंपन दिखा हुआ। उन्हें तुरंत ट्रैक पर गड़बड़ी का आभास हुआ और उन्होंने आपातकालीन इमरजेंसी ब्रेक लगा दी। और साथ ही साथ जो असिस्टेंट लोको पायलट थे उनके पास जो फ्लैश वाल्व होता है उनको भी उन्होंने खोल दिया, जिससे गाड़ी जल्दी रुक जाएगी। गाड़ी रुकने में पाँच छः सौ मीटर लगता है, सात सौ metre according to speed and load. जो लोड है और स्पीड है गाड़ी, उसके अकॉर्डिंग कितनी दूरी पे जाके गाड़ी रुकेगी। तो जब गाड़ी रुकने के क्रम में उनको सामने दिखा आगे ही ट्रैक पे कि लोकोमोटिव जो गुड्स ट्रेन का डब्ल्यू ए जी नाइन था, उसका फ्लैशर लाइट जो येलो कलर का आगे आप देखते होंगे लोकोमोटिव के हेडलाइट के बाजू में एक येलो कलर का फ्लैशर लाइट बोलते हैं उसको, वो ब्लिंक कर रहा था। मतलब वो कुछ असामान्य घटना हुई है, डिरेल हो गई, एक्सीडेंट हो गया, तो वो लोको पायलट का पहला काम है उसको जला देना, ताकि कोई ट्रेन आ रही है तो उसको दूर से ही दिख जाए कि ये ट्रैक पे कुछ प्रॉब्लम है और वो अपनी गाड़ी को रोक लें। तो उन्होंने देखा फ्लैशर लाइट जला हुआ है। अब वो पूरी तरह से श्योर हो गए कि कुछ तो गड़बड़ी है। चूंकि उन्होंने इमरजेंसी ब्रेक लगा दी थी, गाड़ी रुकते रुकते जो अप ट्रेन का लोकोमोटिव था डब्ल्यू ए जी नाइन और एक वैगन को पार किया और गाड़ी जहां डिरेल हुई थी, एट वैगन जो डिरेल हुए थे उससे 400 मीटर पहले ही गाड़ी रुक गया। उसके बाद असिस्टेंट लोको पायलट उतर के गए और देखे धुआं धुआं टाइप में आप कह सकते हो बड़ा सा एक गुबार दिखा। लोको पायलट ने वॉकी टॉकी के जरिए गार्ड को इसकी जानकारी दी और सहायक लोको पायलट ट्रैक सुरक्षा के लिए आगे बढ़े और उन्होंने देखा आठ बोगियां पटरी से उतर गई है जिसमें कोयला लोडेड था। लोको पायलट और गार्ड ने तुरंत अपने कंट्रोल रूम को इस घटना की सूचना दी। जो प्रोटोकॉल है देना तो उस गुड्स ट्रेन के ड्राइवर को भी चाहिए और मुझे लगता है उन्होंने भी दिया होगा। इन्होंने भी ये जानकारी कंट्रोल को दी और पूरा रेलवे प्रशासन सख्ते में आ गया।
यदि चालक दल ने ओएचई तार में असामान्य महसूस के बाद इमरजेंसी ब्रेक नहीं लगाई होती तो सोचो क्या होता। ये भयावह मंजर हो सकता था जो पहले आपने देखा है। ट्रैक ऑफ ट्रैक है, गाड़ी हिट की तो डिरेल होगी और ये स्पेशल ट्रेन थी तो इसमें आईसीएफ कोच होंगे, 100% आईसीएफ कोच होंगे और ये तितर बितर होती, कैजुअलिटी बहुत ज़्यादा होती। तो इनकी इसी बहादुरी के लिए रेलवे जो जबलपुर डिवीज़न के डीआरएम ने इनको सम्मानित किया है, इनको बुलाया। और आप देखोगे जब ये आ रहे थे तो लोग इसके ऊपर पुष्प की वर्षा कर रहे थे और रास्ते में फूल बरसाते हुए आ रहे थे इनके ऊपर। मतलब रेलवे को ये चीज़ करनी चाहिए और इन्होंने किया भी। तो इससे ये सम्मानित होते हैं, इनको पुरस्कृत किया, बुला के बताया और डीआरएम के साथ बैठ के इनको सम्मानित किया, जो कि होना चाहिए। तो इस लोको पायलट, assistant लोको पायलट की सूझबूझ की वजह से मैं कह सकता हूं एक बहुत बड़ा भयावह मंजर जो हो सकता था वो होने से रह गया। ऐसे कर्मचारियों को सैल्यूट हमारी तरफ से। और मैं loco pilot, assistant loco pilot जो रेलवे के कर्मचारी हैं, फ्रंट लाइन वर्कर हैं, उनकी हमेशा मैं मतलब पक्ष में रहता हूं कि उनके काम को सराहना मिलनी चाहिए। वो हमेशा अटेंटिव रहते हैं, काम के प्रति उनकी निष्ठा अलग रहती है और सुचारू ढंग से अपना काम करते हैं। फिर भी कुछ ना कुछ बैड लक बोलिए या जो भी बोलिए, लापरवाही बोलिए, उसकी वजह से ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाता है, जो कि कोई नहीं चाहता कि हमारी ट्रेन एक्सीडेंट हो। आपको मैं एक दूसरी घटना बताता हूँ। करीब तेरह अगस्त को बरौनी के एक ट्रेन मैनेजर होते हैं जो वैशाली ट्रेन में अपनी ड्यूटी आरंभ करते हैं बरौनी स्टेशन से, और समस्तीपुर जैसे पहुंचती है गाड़ी रुकती है तो वहां पे एक दिव्यांग कोच में एक दिव्यांग पैसेंजर के साथ बदसलूकी करते हुए नजर आते हैं, उसको ऑलमोस्ट कॉलर पकड़ के धक्का देते हुए नजर आते हैं। दोनों में आपस में बहस होते रहती है। किसी ने इसको इसका वीडियो बना लिया और गार्ड साहब को सस्पेंड कर दिया। तो ये गार्ड जो है रमाशीष दास हैं, बरौनी इनका हेडक्वार्टर था, इनको सस्पेंड कर दिया गया है डीआरएम सोनपुर के द्वारा। और इसमें समस्तीपुर के डीआरएम माफ़ी मांगते हैं उनकी तरफ से। तो मेरा ये कहना है कि जो रेलवे के कर्मचारी हैं, वीडियो में तो ये साफ दिख रहा है कि ट्रेन मैनेजर की गलती है, लेकिन उनका जो पक्ष था मैं आपके लिए रख देता हूँ। उनका ये कहना था कि मैं जो पार्सल वैन होते हैं उसका सील चेक करने के लिए नीचे उतरा था, तभी देखा सामने दिव्यांग कोच में शोरगुल हो रही है। मैंने खिड़की से देखा तो आपस में सीट को लेके दो तीन पैसेंजर में झगड़ा हो रहा था। तो मैंने उनको बाहर से पहले समझाने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं माने, तो मैं अंदर चला गया और वो लोग मेरे से ही बहस करने लगे और इसी बहस के क्रम में मेरे साथ बदतमीजी करने लगे। तो मैंने उनसे उनका, जब देखो जो दिव्यांग पैसेंजर होते हैं उनका टिकट तो रहता ही है, उसके साथ साथ उनको एक अथॉरिटी पास मिलता है जो मोबाइल में भी रह सकता है और उसका पेपर भी रह सकता है, जो हाँ आप भले दिख रहा है जो दिव्यांग है फिर भी उनको एक सर्टिफिकेट रखना पड़ता है। तो वो मांग दिया और उसकी वजह से उन्होंने बोला, जो गार्ड का पक्ष है वो गुस्सा हो गए और इनको गाली गलौज करने लगे। तो इन्होंने आरपीएफ को बुला के उनके साथ जो आपने देखा वीडियो में बदसलूकी की।
तो ये अपने आप को बचाने के लिए कह सकते हो, या जो दलील देना था इनको, चूँकि सस्पेंड हुए हैं तो इनको ये दलील देना था, तो इन्होंने ये दलील दिया कि ऐसा हुआ था और इसलिए मैंने भी अपना आपा खो दिया और इसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ। तो ऐसी गलती करना ही क्यों जिसके लिए आपको माफ़ी मांगना पड़े। तो रेलवे कर्मचारी हैं, जो लोग आपके साथ सफ़र करते हैं, ट्रेन में जाते हैं, चाहे वो जनरल कोच में जाए, वो आपके गेस्ट हैं, उनके साथ किसी भी तरह की बदतमीजी बर्दाश्त नहीं की जानी चाहिए। तो ये एक घटना हुई थी जिसमें वो सस्पेंड हो गए बेचारे। आगे क्या हुआ वो अगर मेरे पास जानकारी आई तो मैं आपको बता दूंगा। दूसरी एक घटना बताता हूँ। मुंबई के लोकल ट्रेन में एक, आप कह सकते हो काफ़ी सीनियर टीटी रहते हैं जो एसी लोकल में चेकिंग करते रहते हैं। उसी दौरान एक वीडियो जो वायरल हुई थी उसमें तीन लोग उन, आप कह सकते हो मतलब एक तरह से मारना ही हुआ उनको, जिस तरह से पकड़े रहते हैं, उनके साथ बदसलूकी करते हैं। जो ये ऑन ड्यूटी स्टाफ हैं उनके साथ अगर आप बदतमीजी करोगे, कैमरा पे रिकॉर्ड हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी रिकॉर्ड हुआ तो लिखित में कंप्लेन देंगे तो आपके ऊपर कार्रवाई होगी, एफआईआर दर्ज हो जाएगा। यही हुआ है, इनको बोरीवली में उतारा गया, इन्होंने रिटर्न में माफ़ी मांगी कि हाँ मेरे से गलती हुई, चूँकि वो दरिया दिली थे जो टीटी थे, उन्होंने उनको माफ़ कर दिया, चलो इन्होंने माफ़ी मांग लिया और फाइन भी भरा, चूँकि वो उनके पास फर्स्ट क्लास टिकट था और एसी में सफ़र कर रहे थे, जो डिफरेंस का किराया और फाइन होता है वो उन्होंने भरा और उसके बाद फिर वो जो घटना हुई थी उसको रफा दफा किया। तो इस वीडियो को लेके भी काफ़ी बवाल हुआ था। तो मेरा ये कहना है कि जो ट्रेन मैनेजर दिव्यांग पैसेंजर के साथ किए वो भी गलत था, और जो पैसेंजर रेलवे स्टाफ के साथ किए वो भी गलत था। आरपीएफ जो नॉर्मल लोगों, जो आम पब्लिक है उनके साथ जो करती है, कॉलर पकड़ लेती है, उनको कभी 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 मारती भी है, वो भी गलत है। टीटी जो बदतमीजी करते हैं वो भी गलत है। अगर उनके पास टिकट नहीं है तो फाइन बनाइए। झगड़ा इस तरह का मारा पीटी जो होता है वो कहीं से भी आपकी रेलवे की छवि को ख़राब करता है और ये नहीं होना चाहिए। आप आए दिन रेलवे में देखते होंगे कि इतनी घटनाएं होती है, मारपीट लोग करते हैं, पेंट्री कार वाले से लड़ जाते हैं, टीटी पैसेंजर को मारता है, पैसेंजर टीटी को फेंक देते हैं। इस तरह की चीज़ को देखते हैं तो अच्छा नहीं लगता है। और हम सबसे गुजारिश करेंगे कि रेल सफ़र करने का एक साधन है, उसमें सफ़र कीजिए, अपने जर्नी को आनंदमय बनाइए और सुरक्षित अपने घर पहुंचिए। आई होप रेलवे से जुड़ी यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करना। आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर देना। आप क्या सोचते हो इस सारी घटनाओं के बारे में, अपनी राय कमेंट करके ज़रूर दीजिए। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करना। चैनल पे आ गए हो तो कर लो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्द ही अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर।